नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोस्त रामकिस शोवे आप लोगों का अपने चैनल आर्के इंजिनियर में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में ये बताऊंगा कि आप अपने ब्लॉगर के पोस्ट को SEO Optimize कैसे कर सकते हैं उससे सेटिंग को SEO Optimize कैसे कर सकते हैं दोस्तों बहुत सारे हमारे दोस्त भाई हैं जो SEO Optimization करते समय गलती कर देते हैं जिससे उनकी पोस्ट रहन नहीं करती उनका ब्लॉग रहन नहीं करता तो चलिए दोस्तों वीडियो को इसकिप मत करिएगा पूरा याड करता हूँ दोस्तों अपना Chrome ब्राजर उपन कर लेना है चलिए मैं उपन कर ले रहा हूं यहां पर आपको ब्लागर लिखके सर्च कर लेना है उसके बाद आप देख रहे होंगे यहां पर सबसे उपर ब्लागर डाट काम आ रहा है इसको ओपन कर लीजिएगा आप देख रहे हैं मेरी पोस्ट ओपन हो चुकी है पहले से मैंने लॉगिन कर रखा था आपने लॉगिन ना किया हो तो अपने इमेल आईडियो पासवार्ट से लॉगिन कर लीजिएगा उसके बाद आपको क्या करना है यहां पर सबसे उपर यहां पर क्लिक करना है सेटिंग आप सबसे उपर का जो आप सने बेसिक यहां पर टाइटिल आप अपने ब्लॉग का जो नाम रखना चाहते हैं जिस जिसके बारे में आपने अपने ब्लॉग में पोस्ट लिखी हुई है उससे संबंधित आप यहा सब्सक्राइब भी आपका ब्लॉग जिसे सम्मधित है। उसके बाद ब्लॉग लेंग्विज्ग फिर्फ विलिंग इंगलीज़ ने-मे। भी लिख दीजिएगा एडल्ट कांटेंट का अफशन आता है तो यहां पे अगर आपका पोस्ट एडल्ट कांटेंट से संबंधित है तो यहां पर आप क्लिक करेंगे यहाँ पे देख रहे हैं यहाँ पे अगर एडल से संबन्दित है तो यहाँ पे इसको कर दिजिएगा नहीं तो रहन दिजिएगा उसके बाद Google Analytics Property ID आ रही है यहाँ पे आपको Google Analytics साइटे पे जाना होगा Google Analytics साइट पर जाना होगा और यहाँ पे आपको अपना जो प्राइपर्टी आईडियों अगर इसे संबंधित आपको जानना कि गूगल ऊडिक स्ट करते हैं तो अविडियो वणा के दे दूंगा उसके बाद फवी कौन इसको आप आप ऐसे ही रहने दीजिए फिर आप जाएंगे privacy वे privacy में विज्वल टू सर्च इंजन मतलब आपका जो ब्लॉग है वो सर्च इंजन में आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए अगर आप अपना ब्लॉग सर्च इंजन में लाना चाहते हैं तो यहां साइड में आप देख रहे हैं इसको कर दीजिएगा पब्लिसिंग पर आएंगे आपका ब्लॉग एड्रेस दिखाएगा कस्टम डॉमें देखे मैंने यहां पर कस्टम डॉमें बाई किया हुआ है आर्केटिप्स.in तो अगर आपने बाई नहीं किया तो आपसने यहां पर आप अपना बाई कर लीजिए गाए कस्टम डॉमें चुकि गूगल एडिसेंस अप्रोवल के लिए कस्टम डॉमें बहुत ही जरूरी होता है उसके बाद आप यहां पर फाल बैक सब डॉमें इसको बाई कर लेंगे तो यहां पर रिडारेक्ट का आप सना जाएगा अप इसको क्लिक कर लीजिएगा यहां पर देख रहें क्लिक कर लीजिएगा चुकि यह ब्लॉग इसपॉट.com से आपका रिडारेक्ट हो जाएगा आर्केटिप्स.in मतलब जो भी आपकी पोस्ट होगी इ आपको यहाँ पर क्या करना है और फिर https redirect इसको भी आपको कर लेना है पर्मिशन पर जाएंगे ब्लॉग admin अथर आपका नाम अपना लिखना चाहते हैं आप अपने ब्लॉग का अथर में अपना नाम डालना चाहते हैं तो नाम डाल सकते हैं जैसे कि मैंने डाला हुआ है Pending author invite आप किसी अथर को अगर invite करना चाहते हैं अपने ब्लॉग में तो आप से इसके बाद आपको क्या करना है चलिए मैं बताता हूं पोस्ट टेंपलेट ये अप्षनल अगर आप यूज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं इमेज लाइट बाक्स इसमें सोकेस इमेज इन ओबरले अन टाप पोस्ट इसको ऐसे रहने आन कर दीजिएगा कमेंट में जाएगा कमेंट लोकेशन में इंबैडड ही रहने दीजिएगा हो कैंड कमेंट यहां पर यूजर विद गूगल एकाउंट से यह सेलेक्ट कर लीजि कि जैसे कोई कभी कभी इस पैंप लिंक या अपने साइट का लिंक वहां पर डाल देता है तो अगर आप जो पोस्ट चाहते हो कि ना सो हो ना पब्लिस हो तो आप उसको मोडरेशन में आल्विस क्लिक कर सकते हैं उसके बाद आप यहां पर जाएंगे इमेल मोडरेशन रिक मुष्ट आजाएगी तो वहां पर अपने मेल डाल देड़ी का ऊ fandacer करना है तो ऊक्या करना चाहते हैं असके बाद कुझा करना है कमें तो आप आप कोई आप पर कमेंट करेगा तो वहां नीचे यह मैसेज वहां पर लिखके आपको दिखाएगा उसके बाद यहाँ इमेल पर आना है पोस्ट यूजिंग इमेल इसको डिसेबल ही रहने दीजेगा कमेंट नोटिफिकेशन इमेल इसको सिम रहने दीजेगा आप आएगा फ आप डिट एडर जैसा आप चाहेंगे वह सब्सक्राइब कर सकते हैं कमेंट टाइम इस्टांप फार्मेट आप अपने हिसाफ से चूज कर लिजेगा यहां पर दीखिए सब्सक्राइब कर लिजेगा उसके बाद सर्च डिस्क्रिप्शन में जिस टाइप में आपका ब्लॉग है एक अच्छा सा यहां पर टाइप कर लिजेगा 150 आटिकल तक लेता है तो यहां पर अच्छे से लिख के आप यहां पर डाल देंगे चुकि जब आपकी साइट सर्च ह की बाद आप आफे ठीस जरूरी नहीं है उसके बाद आप आएंगे यहां पर क्रॉलर इंडेक्सिंग यहां पर देखेंगे के इनब्ल कस्टं रोबोट टेक्स्ट इसको वान कर लीजिएगा यहाँ पर कस्टम रोबिट टेक्स्ट यहाँ पर आपको यह टाइप करना होगा यूजर रेजेंट डिसलाव सर्च अलाव साइट मैप यहाँ पर देख रहे हैं जहां यहां पर मेरी साइट है वहां पर अपनी साइट को पेस्ट कर दीजिएगा बाकि पूरा कॉपी कलके आप यहां पर कस्टम रोबोट टेक्स्ट में डाल दीजिएगा यहां पर एनेबल कस्टम रोबोट हेडर टैक्स इसको वान कर दीजिएगा होम पेज टेक्स पर आप जाईएगा यहां पर जब आप क्लिक करेंगे यहां पर आपको आल पर क्लिक कर लिना देख रहे हैं आल पर क्लिक करिएगा बाकी इसको नो इंडेक्स रहने दीजिएगा आप बाकी नो डीपी के क्लिक कर दीजिएगा दो आपसन को आप क्लिक कर पिर उसके बाद आपको क्या करना से पोस्टम आंड पेस्ट एक्सब्ब और गूगल सर्च उसको आप अच्छे से करेगा आप जितने भी पोस्टय लिखते हैं सारी पोस्टो को आप गूगल सर्च कंसोल में जाके इंडेक्सिंग करिएगा अगर आपको नहीं पता कैसे करते हैं तो हमें comment में बताएगा मैं अगली वीडियो बना के आपको दे दूँगा आप हमें बताएगा comment में monetization पे आप enable custom add text इसको enable कर दीजिएगा यहां पे आप इसको enable कर दीजिएगा custom add text आप अपने website पे अपनी site लिखेंगे उसके आगे slash लगाके ads.txt आप क्लिक करेंगे तो आपका custom add text वोगा उसको यहां पे आप सेव कर दीजिएगा भी मैंने नहीं किया हुआ यहां पे लिक्किया आप सेव कर दीजिएगा उसके बाद आप आगे जाएंगे तो manage blog import content जैसे आप किसी site का content लेना चाहते हैं तो आप क्या करिएगा यहां पे आप पूरा theme या जो भी post है इसको import कर सकते हैं backup content में क्या होगा कि आप अपने आपके site का जो भी content है आप ok करेंगे तो download का option आएगा डाउनलोड करके आप किसी भी site में यूज कर सकते हैं वीडियो डालना चाहते हैं तो video from your blog यहां पे क्लिक करके डाल सकते हैं remove your blog अगर अपने आप ब्लाग को permanently delete करना चाहते हैं अटाना चाहते हैं यहां से remove कर सकते हैं तो दोस्तो आशा करता हूँ कि वीडियो आपको समझ में आई होगी दोस्तो वीडियो शुरू से लेके अंत तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तो हमारी वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे इसके लिए आप हमारी चैनल को subscribe करके notification bell on कर दीजेगा ताकि हमारी वीडियो आपको लोगों के पास सबसे पहले पहुंच सके दोस्तो तो आप लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तो